जी सेर्ष रू करें सर्थ हाँ मैं प्रेजंटेशन ओन करता हूं तो एक सब्सक्राइब जहां आज हम अनुद नए विशयक साथ जो आप लोगोम करें इनके समय के विद्याकी में पर थी। जो मचीजक भाग जाय को करेंगे हैं और इस चार्चा में आज हमारे ही विश्टियक बांचे विश्ट पोर बाते वह निए विश्ञक करने देरा गाएं कि आपने फिर से आभारी हूं कि आपने फिर से मुझे अपसर चार्टरों के साथ जुडने के लिए और अच्छा लगता है जिस प्रफेशन से मैंने सुरू किया था और जीम कॉलेज में ही मैंने पढ़ाया था अपस वसी जीम कॉलेज के केमपस में OSU स्तापित है और हम लोग वर्चुली मतलब आमने सामने फिशिकली नहीं जुड़ा है हिंदी विवाग के OSU में उनका उनके प्रति आवार बेक करता हूं अमित प्रिपाठी जी है जो टेक्निकल टीम में और मेरे साथ जो छात्र जुड़े हैं अभी जो मैं देख पा रहा हूं बासुन बसंदरा मेहर गोल्डी गुपता कमल पतनायक लक्ष्णुप्रिया मिस् बागत है और हम लोग अभी शुरू करेंगे आज का जो विसाय जैसा अभिसेव जी ने बताया वह वाशा विग्ञान पर यह अधारित है लेकि बड़ा रोचक है और आ है मैं पर सुरूए आज का जो विस्षय है वह विश्व के भाषा परिवाद यह विश्व की भासाएं और भारति भाषा परिवाद इसके उपर हम चर्चा करेंगे जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो भासा विग्ञान पढ़ते हैं तो भासा विग्ञान में जो भासा परिवार है वह एक बड़ा ही प्रमुक विश्व हैं उनके बारे में जानना बहुत जरूरी होता है तो उसक्रम में जो भासा विग्ञान का विद्यारती है उसको हम इस इन विश्व से जोड़ सके और उसका जो उसकी जो अवधारना है इन विश्व के बारे में उसको और पश्ट कर सके उसक्रम में आज हमने यह वैक्षा बहुत सारी बहुत सारी बहुत सारी हैं लगबग चारजार बहुत किया गया है और अपस की बात करते हैं तो परिवार के जो कि सजय संबंद की होते हैं उनमें कोई नया कोई एक अंतर संबंद होता है उसी प्रकार भासापरिवार की वह वह सांद होता है भारत एक फिशाल डेश है और इसमें लगबग 1650 भासा यह बोल है बोली जाती है अब तो बहुत दो ब्वारत में आ जाते हैं जैने कि उन भासा परिवार 2 जाती कि ब्वाहसा परिवारों की भासा खैवारत भारत में बहुन स मुलिट लुड़ता न मावज़ विए प्रजय कृश्ट मेर की मुन साखा हें घिये हैं अपना स्क्रीन स्थ और आए है को स्थ जिखने रहा है को सब्सक्रार मतला कि अपनी गारे इस सीवेसे स्थ ना नीए सब्सक्राइब हो प्रेज़ंटेशन जहां पर आप इंपले से बिए अगेस्विकेंग कि ए अगेस्टाइबूर मुबाइल पर दिख रहा हो मतलब आप शेरिंग बंद करें के वाप्टिश्ट को शेयर कीजिए, राकेश सब्सक्राइब? राकेश सब्सक्राइब? जी प्रिये विद्यार्थी आप लोग अनुरोध है कि प्रेजन्टेशन यहां पर कालड़ है, इसलिए बीच में आपने स्क्रीन को प्रेजन्ट ना करें, इसलिए अनुरोध है कि क्या स्क्रीन शेयर ना करें जी सर अब आ रहा है सब्सक्राइब? अभी आ रहा है ना? जीए और तो मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी विद्यार्थी स्क्रीन देख पा रहे हूंगी यहां का, तो मापस से आते हैं विश्यके उपर, तो हम बात कर रहे थे भासा परिवारों की तो चार प्रभुख भासा परिवार जिसमें भारोपिय भासा परिवार, ध्रभिड परिवार राष्टिक परिवार दिकवद परमी परिवार जो है या चीनी तिबत परिवार साखा हैं, इनकी भासा बारत inवार χुर अर्वन भासा हैं बोलने वाले लोगों का लोगों के संखिय ढ़ारत fitness के । ठीक है और जो आज हम देखते हैं कि संभीदान की सूची में अठारा भासा है यह आपका जो पूर्स की किताब है इसको थोड़ी से अपडेट करने की आफ़शक्ता है कि आप अठारा नहीं है अब यह 21 भासा है इसमें जुड़ चुकी हैं तो उसमें 13 आरी भासा हैं हैं और सामिल की गई हैं तो आगे चलते हैं संसार की कुल कितनी भासा हैं यह अनुमान का इसे हो सकता है कि पूरे विश्यो की भासाओं की विद्वाद करना संभब नहीं है कि अपनी विश्यो में कितने भासा परिवार हैं इसमें विद्वानों में मतवेथ हैं कुछ भासाओं में के परिवार की विश्यो की विश्यो जो है बहुँ भासी है नो दस भासा परिबार तो यहां मैं बता नहीं चारा था कि जैसे आप जानते हैं कि पूरा विश्व जो है बहु भाशी है कितनी भासाइं बोली जाती है यह नुमान कहते हैं कि लगबद पूरे विश्व में 4000 से 5000 भासाइं मैं यह बोली जाती है आपको यह जानकर कैस्टर होगा कि हर साल हमारे विश्व से कुछ भासा है जो है वह भी लोगत हो जाती है यानि वह कि नुम आये था कि हमारे एक भाशा है जो अंडमान में बोली जाती है और उसको बोलने वाला सिर्फ एक व्यक्ति बचा था तो उस व्यक्ति की मृत्यू पर क्या होगा वह भासा पूरे दर से बिलुप्त हो जाएगी तो इस तरह से और यह भी जान लिजिए कि कुछ नई भासाएं भी हर साल दुनिया में जुड़ती हैं लेकिन जुड़ने नई भासाओं की संच्चा बहुत कम होती हैं लेकिन जो प परिवार इसलिए बनाया गया क्योंगि जो वहाषाओं का अध्यन करने में को बड़ी शुविदा होती है, इससमें आसानी होती है क्योंगे अगा हम उसको क्या है, कि हर भासा को एक अलग अलग परिवार में ले तो उसकी विसेशताओं को और उस परिवार की भासाओं में जो अंतरसंबंध है, समानताएं हैं, जो बेशमताएं हैं, उन सब को समझने में आसानी होती है. इसके लिए क्या गया है? भासा विक्यानिकों ने पूरे विश्चो की भासाओं को कुछ भासा परिवार में बाट और उनकी संख्या लगबग नौ से दस है, विश्चो में नौ से दस प्रमुख भासा परिवार है. इनमें बहुत सारी चीचे ऐसी हैं, जिसमें भासा विक्यानिक उपा मतवेद है. यानि कुछ भासा विग्यानिक मानते हैं कि हम इसको नौ दस परिवारों में नहीं रख स विरोध है अंतर विरोध है फिर भी मुट थ्रेक बशिकली अगर मोलटे तर्षी दर्फे देखें तो नो अदौस परिवार रहा हैं और जह रहा हैं तो अधर होते हैं यह वियंगे तो पारिवारिक भरगी करण और अकुरूती मुलक मरगी करण यहीं कि दो आधारों पर अ का निर्मान करते हैं उसको देखेंगे कि ऑर टैपाइपलोजिकल क्लासिपिकेशन क्याै अजिवारिक बग्गी करण के संदर में अपने भासा के संदर में मा बेटी जैसे संस्कृत भारती भासा हैं है आदी सब्सुने हों वे बलकी अतिहासिक विकास कि दियोतर बहुंत यह माने जाता है कि उधार गोजबत चब्दावल लंबे काल क्रम में बदलते नहीं हैं उधारण के लिए संस्कृत लेटिन पता नहीं कितने हजार साल पहले एक मूल भाता सा अलग हुई होगी लेकिन उनकी क्रिया प्रचना समान है व्राता ब्रदर माता मदर यानि माता मातेर मादर पीता पीतेर पादर इस तरह से इन में समानता है तो बारी ब आज हैं या हम आज हैं अमारी 5, 6, 8 घनेरेसन पहले अमारे जो परदादा के परदादा उआ करते थे या परनाना के परणाणा हुआ करते थे उनका उनके जो बेटे-बेटी होंगे उनका कोई बेटा-बेटी कहीं बहुत दूर संबंदी का आप से अगर कोई DNA प्रिंट मिलाया जाए तो दोनों में बहुत जादा समानता पाई जाएगी क्योंकि आपका जो मूल परिवार था वो एक था और उसमें अलग-अलग पारिवारिक साखा है अलग-अलग दिसा में बढ़ गई लेकिन उन दोनों मे प्रापस समानता पाई जाएगी जैसे कोई मौसी का लड़का या लड़की उससे आपके चहरे की कुछ समानता मिलती है ठीक है क्यों मिलती है या मामा का लड़का लड़की रचा का आप लोग बैसिकली एक परिवार से ही बिलॉंग करते है और पिर आपका विकास अलग- पहले दोनों अलग-अलग साखाओं में बढ़ गई संस्क्रिट अलग दिसा में चली आई इसमें चली आई लेकिन आज भी आप देखेंगे इसा फादर जो पीतेर सब्द से बना है और पीता सब्द में इतने कितनी समानता है वह सिर्भाता और ब्रदर माता मदर और मातेर ल यह सब कहीना कहीं एक परिवार से ही जुड़ी हुई थी इसलिए यह परिवारिक बर्गेकरण के अंतरगत आता है तुसरा जो अकृति मूलक बर्गेकरण है यह क्या है भासाओं को उनकी संरचना के आधारपा लालाग अलग बर्गों मार रहा आता है यह संस्कृत भासा स ック हैं सब्क का रूप नहीं बतलते तो इसमें कि इसमें हम लोग फैमलीन देखते हैं यह परिवार्गेकरण करने के समयं की इसका मूलक क्या था एक संसकृत का संस्कृत प्रगों संस्कृत भासा यह योगात्मक भासा है तो उससे मिलती कि ऐसी कॉनीलाप सी बाहाता है तो चीनी आधार पर उसको हम लोगों ने यह कर दिया है और योगातमक भासा है योगातमक में फिर तीन रूप है असलिस्ट संसलिस्ट और प्रस लिश्ट ठीक है तो यह चीनी आधी जो है अयोगातमक भासा है है संस्कृत हिंदी युवात्मत भासा हैं तो ये इसको इस परिवार में बाठ लिए तो ये दो बर्गी गरण के आधार हो गए कौन-कौन से अधिवारिक बर्गी करण और दूसरा अप्रूति मुलत बर्गी करण हम आशा करता हूं कि आप थोड़ा सा इसमानतर समझ गयोंगे आगे वड़ता है इसलिए प्रत्यक भासा की नीजे विसेस्त होती है इनके आधार पर वह आएक और खुछ भासाओं से समानतर स्थापित करती है और उसका जो समाज और देश होता है उसका उससे मिलता जुर्थी जो भासा होती उससे वो समानता स्थापित कर दिया है और बहुत सी दूसरी भासाओं से उसमें समानता होती है यहाँ पर मैं आपको उधारन देकर समझाओं तो आप इसको समझ पाएंगे कि उड़िजा कहा ह है और पंजाब करा है ठीक है लेकिन पंजाब में अम्रित कहते हैं तो अम्रित का मतलब भी होगी है पंजाबी में और उडिया में अम्रित का मतलब वही है और बंगला में जल का मतलब होगी है ठीक है तो असामी में भी जल का मतलब होगी है वह लेकिन आप उड़ी साथ से ज हमें नीरूब मोलते हैं नीरू सब्द से जलका नहीं यह जो आसा हुआ क्योंकि पंजाब और उरिजा में भोगलिक दूरी होते हुए भासा के पारिवारिक बादीकरण के दोनों भासाओं में समानता है लेकिन टेल कुभासा तो डिया से काफी ज्यादा अलग है कि उसका पर सब्स् bourguamu precisa करें सब्स प्रकार का होता है अक्रुती मूलत और अर्थ आतुत्तु संब्दीक प्रथम कहाता सब्दों के सब्दों के सब्दों और बात्यों की रचनारीका और दूसरों में सब्दों में सब्दों के अर्थ में समानता कितनी है या फिर जो सब्दों और व्याकरणिक और भासा का स्ट्रक्चर जो है उसमें समानता कितनी इन दो आधार पर हम लोग को इनके अनुसार भासाओं के बरिकरण की दो पद्देतिया आकृति मुलक और पारिवारिक या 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 यति हसी जो आभी हमने बताई उसमें चर्चा की इस पिछली वारी स्लाइड में तो इसको समझाने के आवशक्ता नहीं है यह मैंने आपको समझा ही दिया कि पारिवारिक और आकृति मुलक बरिकरण कैसे होता है और यह उनके आधार अब यह कुछ और हम इस पर देखते हैं कि बरिकरण के आधार जो है कुछ और भी है उस पर भी थोड़ा से हम प्रकाश डालेंगे तो इसमे आपको समझाऊगा पूरा स्लाइड पे हम नहीं जाएंगे जैसे भोगोलिक समानता समीपस्त भासाओं में समानता और दुरस्त भासाओं में समानता पाई जाती है इस आधार पर संसार की भासा है अफ्रीका यूरेसिया प्रिसांत मास अगर अमरिकाई खड़ों वाजित ह हो गई इस तो भारत की हिंदी और मरियालम दो भुंड परिवार की भारत और इंगलेंड यह से दूरस्त इसों की संसकृत और अंग्रेची परिवार की भासा है वोगलिक समानता होती है कि आप देख लीजिए वे बाई एक जो भोगलिक होता है वहाँ पे रहने वाले रहती है सावता आ जाती क्योंकि बहुबिलेजिक दिश्ट्री से लोग पास में रहते हैं और उसके अधर संबन रहता है तो इससे होता है लेकिन इसको बहुत ज़्यादा बैग्यानिक नहीं माना जाता था इसको इससरे को क्यूंकि अब उदार पंजाब और उलिसा का वैसे लेकिन इंग्लेंड की इंग्लिस और हिंदी दोनों अलग अलग भासा हैं भोगलिक दूरी बहुत जाता है लेकिन फिर भी एक ही परिवार से बिलॉंग करती है और वोगलिक समीपता के आधार पर भी भासाओं का बर्गी करेंड पुछत तक किया गया है जैसे अफ्रीकी भा है जैसे मलेशिया और इंडोनेशिया की भासा है तो जोग्रफिकली होता है लेकिन पूरी तरीके से नहीं है कि सब्दों का प्रचलन जिन भासाओं में रहता है उन्हें एक पुल के अंतरगत रखा जाता है यह समानता भासाओं की भासाओं की समीपता पर आधारित है और सब्दों के प्रचलन के अनुरूपता ही काम होती है क्या सब्दोंबिक जीवन में प्रविब्ध को सब्द भासा के विक्सित होते रहने से मूल सब्दों में ऐसे घुल मिल जाते हैं उनकी प्रैचान अलग से करना कठीन हो जाते हैं इस प्रठनाई का समधान एक सीमा तक अर्थगत समानता है क्योंकि एक परिवार की भासाओं के अनेक सब्द अर्थ की दिश्टि से समान होता है और ऐसे सब्द उन्हें एक परिवार से संबंदित करते हैं इसलिए अर्थपरक समानता भी यह थोड़ा सा मैं आपको बता है मैं थोड़ा सा आपको उधायन देखे बताऊंगा यह सब्दानुरूपता क्यूं है क्योंकि जब हम परिवार बनाते हैं तो परिवार में बोले परिवार के अंके जो बॉली जाने वाली भास आए हैं और उन्हें जो सब्द प्रचलित है उनको देखा जाती हैसित है कि में धिवक मेंको नहीं ऑना काया है और उसके परिवार समानता औरifice समता इन दोनों कि तुन ला की जाई है मूं जासे दूर नहीं जाएंगे हम उडिशा में देखेंगे बैसे के लिए जो एक चन्डर बोल वोडिया है वो उसका असपस बोली जाती लेकिन उसमें इनमें ऐसी अंधिने बेज़ल जाते और एक की घेत के हम ले लेते हैं कुछ सब्वह 20 जो टूराम्या सब्हूर करें है लेकिन उरिया में नहीं अध्यобы है इसको लड़के वोह तेक्वा है एक सब्द है है कि लेकिन और को निया में भी भोला नहीं जाएगा तो ऐसे मैंने इभेंट देखा कि सम्भलपुरि भासा के बहुत सारे ऐसे सप्द है जिनको और या भासा वेक्ति समझ नहीं पांधा लेकिन मैंने देखा वो अवधी भा जैसे आप अगर रामचरित मानस पढ़ेंगे या तुलसिदास की या सुर्दास की पदावलिया पढ़ेंगे तो उनमें एक सब्द बहुत बार आता है पनही पनही मतलब क्या समझते हैं तो रामचंद्र की पादुका है उसके लिए पनही सब्द का प्रयोकिया ठीक है अब यह सब्द आप उडिया भासा में आपको नहीं मिले पनहीं लेकिन आप लोग बहुत सारे लोग ऐसे यहां बैठे हुए हैं जो प्योरली वस्टन उडिसा से विलॉग करते हैं तो हम लोग हमारी संभलपूरी भासा में बोलता है कि नहीं पॉनहीं बाटे पीटी देंगे आप नहीं देखिए कैसे लिंक बड़ा इस सब्दका तो यह सब्दानुरूपता जो है यह बड़ा ही मतलब रिसर्च का विश्य है और इसमें बहुत ज्यादा मतलब आप देखेंगे तो आप बहुत ज्यादा मतलब आश्चरी हो जाएंगे कि इन में जो है किसे एक और उ इसमानता है जो मल्यालम और हिंदी में नहीं है तो यहां पर आपको जानकर करके आश्चरी होगा यह उद्धार्ण में आपको दूँगा एक सब्दें इंग्लिस में डाटर आम लोग बहुत कमनली उस करते हैं डाटर का मतलब क्या है बेटी तो दो सब्दे ले लिजे ने सुट से बना है सतंध और वैसे ही एक सब्द है डाटर अगर आपको बताऊं तो आप अभी आश्यर हो जाएंगे कि संस्क्रत में एक सब्द है दोहित्री जिससे बना है दोहिता ठीक है और उसी दोहिता से बना है तो क्या मतलब है दोहिता या दोहित्री यानि दोनों घरों का भला करने वाले दो परिवारों का भला करने वाले दोनों का हित साधने वाल और दूहीता सब्ध से बना है daughter, imaan, कमिटी सब्ध वना कमिटी वे वना का ख़र गेल समान पकाल बहुँ मालू चैल एक्शामीन, अत्यक भाषा का अपना धौनी सिद्दान्त और उच्छारण नियम होता है यह कारण है कि वह अन्य भाषाओं की धौनी यों को जल्दी प्रवावित नहीं होती जहां तक हो सकता है कि उन्हें धौनी नियम के अनुसार अपनी निकट धौनियों में बदल लेती हैं यह से भा अब भाषा की धौनियां भी मिलकर विक्षित हो जाती है और लात्मक निसकर्शों को देती है आर्ये भाषाओं में वैदिक काल के पहले मृद्धन्य धौनिया नहीं थी कि द्रविडवासा कर आप में आगे चलकर कर यह मृद्धन्य धौनिया विक्सित हो गई इसको मैं अब लुग जो नुकता लगा ना खाके निच्छे लगता है तो यह नुकता कहां से आया यह पार्सी वहसा की धुनी ए और पार्सी वहसा की धुनियों को हमने पिंदी में समाहित किया क्योंकि इसमें हमको बहुत ज्यादा मतलब समानता सी नजर आयी हूँ और हम लोगों के अंतर वह हमने उसको अनुकूलित कर लिया यह यह अपने फिल्म का नाम सुना है और खाली फटन यानि कला और फट दोनों में अंतर समझें लेकिन यह जो फट होनी थी जर्रा फटन तो यह जो धुनिया है यह हमें हिंदी में समाहित की क्यूंकि क्योंकि आप देखेंगे तो आर्य भास जब विख्सित हुई थी तो आर्य भासमें एक एरानी साखा थी और हमारी हिंदी शाखा थी और यहांनी जो भारत साका से संस्कृत बनी और संस्कृत करके बता हुगा कि यह कैसे हमारी जो हिंदी साखा या भारती आरे बाहसा साखा और इरानी साखा क्या है तो यह इसमें समंता होने करण हमने इसको एक्सेप्ट कर लिए क्योंकि सब्कों में बहुत ज्यादा समंता और एक्तर से यह पाय जाते हैं लेकिन हमारे बहुत सारी बर्मी साखा की बाया बहुत से लेकिन अनकर बहुत में सब्कूर नहीं नहीं रहाएँ कि नहीं हो पाई क्योंकि उनमें ध्वानी स्वां में नहीं था यूष्म मनें कारण परिबार एक नहीं था अलग परिबार ठाट। आप अ.? थि मयाक्म के बोलता है न हम चिंप्चाँचूंग कर देंगे चाहिनागा ऐसे बहुत सार वडसेड से में बहुत जाता है तो चिंग चांग चुङ मतलब हम लोग दून्हों में बहुत जादा अंतर है चौन हम परिबार में समाहित नहीं कर पाते हैं तो यह जाल व्याकरण घथ समानता वी बहुत होती है इसके सबसे अदिक प्रामाणि को नाइए जल्दी बदलता नहीं ब्याकरण की समानता के अंतरगर धातु धातु में प्रतेलाइं कर सब्दे निर्माण व्याकरण प्रक्रियां सब्दोद्वारा बन्नों की रेशाता दाइवाक्यों में पद्विन्याज के नियम आदी में समानता का निद्धारन आवर्षिक इन चार आधारों पर भासाओं में अधिकादिक समानता निश्चित करते हैं उनका बरिक्रण कहाता है इस सम्मन्द में इस पर्स टूप से समझे चले लेना चाहिए कि यह सामें बेश्चम में शापिक् बनता और समान था दोनों करकी जाती है कि जो ब्याकरण का स्ट्रक्चर है वो समान है और अलग है और यह बड़ा ही गूर्विज है इसको आप इतनी आसानी से नहीं समझभाएं कि भासा में जैसे सब्दों के आगे लगकर के सब्द कैसे बनते हैं सब्दों के पीछे प्र इस इन सब आपके सब अधार जिसके अधार पर हम भासा के जो ब्याकरणिक श्ट्रक्चर है वो हम उसका अध्यान करते हैं और इसमें पाते हैं जैसे मैं चोड़ो सा उधारन दो जिसे हम लोग हिंदि में कहते हैं कि बाक्ति की सवन्वचना राम ने रावन को मारा राम इ करता फिर क्रिया और फिर क्रेम थे लीच हम जब बात करते हैं तो हिंदि में क्या क्या है राम ανα ने करता पहले है करने कर सैंसा परिशाक है और उसमें यह समानता है सकती है और शामानता हो सकती है यह थोड़ी बहुत असामानता हमने की समैटिक हैं परिवार की या तिब्वती भर्मी भाहसा परिवार की किसी भाहसा से करें तो आप देखें कि उनका जो ब्याक्रणिक स्ट्रक्ट्टर है वो पूरी तरह से अलग है उसमें कोई समानता नहीं है और उसको पढ़ने के लिए आप सिर्क मतलब दूसरी भाहसा के आदार मैं सीख यहाप देखेंगे तो आप पायेंगे अलग अलग जो परिवार है उनको अलग अलग रंगों के मांते हमसे अधर साय गें तो यह देखें ाति लंग कि तुल सर रहा है जोखे लिखाई देरे रहे हैं विख्राध रण जो है यह भारूपिय Wasa कि को यह भारूपिय बहादा प्रिवार है यह आप नीचे लिखाया है सोड़िए पूरा भारत पाकिस्तान और अकर और यह जो चीनी भासा परिवार की बात करते ही यह आप देखी कि यहां से यहां तक फैला हुआ इसमें जायपन कोलेशा आधी भी आजाते हैं और इस तरह से जो है यहाँ पर दिखाए तो यह वड़ा यह विश्यवासा परिवारों का जो पैलाव है है इसलिए मैं आपको द एक सेकंड में थोड़ा सा यह लोगा क्योंकि बैटरी लोग है तो मैं सो चार्जर कनेट कर देता हूँ कर देता हूँ कर देता है अविशेट जी सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इस मांचित्र की बात मैं आपको यह दिखाने बताना चाहूँगा कि आपस में समधित भासाओं को भासा परिवार कहते हैं कौन भासा हैं किस परिवार में आती हैं इसके लिए वेग्यानिक आधाहां बनाए गएक बहाशा हों के परिवार में बढ़ना जैसे मैं बताया था कि आधियान की उसको स्टड़ी करने थादा होती है। जैसे कि एक माता-पिता से उत्तपन एक ही परिवार के कह जाते हैं। उसी प्रकार एक ही मूल भासा से निकली भासा और बोलिया भी एक ही परिवार की कहला ट्यों है। यह थोड़ा मैंने और स्पष्ट किया आपको भासा परिवार के बर्गी करण का जो आधार है और इसकी परिवासा है परिवार परिवार की वह इस प्रकार से अब हम देखेंगे कि किसी भासा परिवार के निर्माण या उसकी सम्रचना के लिए दो बातों पर ध्यांद दिया जाता है शाला बासिक समानता और दूसरा जो है स्थांक समानता समने पहले चरक्समैंट्र सब्सक्राइब आ से को यह कोई मेसज आ रहा है है प्रेजेंटेशन चालू है यह उप प्रेजेंटेशन सब्सक्राइब प्रेजेंटेशन और एक लनने से शेद गया था, इसलिए वो कट गया है प्रेज़ घर एक ले शेद गया है हाँ ठीक है अभी स्क्रीन सेर हो रहा है लगता है प्रेजिंट सेर हो रहा है तो हम चर्चा कर रहे थे कि इसके जो पांच भासिक समानता के आधारा है एक है ध्वनी की समानता दुसरा है सब्द की समानता रूप रचना की समानता बाक्य की रचना की समानता और अर्थ की शमानता यह पांच जो है भासिक समानता के आधार जिसके आधार पर हम लोग उसकी तुलना करते है परिवार का निर्मान करते हैं इस यहाँ ऐसको एक just जो मैंने पहले भी बताया इसमें आप थोड़ा देखिए गौर से तो आपको और समझ में आएगा भारुपी भासा परिवायर की भासाओं में सब्दगत समानता कितनी है जो पहला जो दूसरा यह अधार सब्द की समानता दोनी की समानता में चर्चा किये अब सब्द की समान मतर पार सी में मतर इनटेडि में मैं और अंगरेजिमें मधर इनदी में माता है तो कि यह द हत्रू कि हम बात कर रहे थे डूहुत्रू दुपällen बेटि उसके लिए हैसी ही भात्रों सब्द है कि यह देखिए सब्द में हजारों साल कुराणी भासा हैं लेकिन उनमें कितनी जादा सब्दों में समानता है जो परिवार इनकी इनका एक है इंदी से लिए के संस्कृत और पार्सी युनानी लेटिन अंग्रेजी इसारी जो परिवार है यह भासा परिवार एक है अब हम इसको जो भीष्व की जो भासाएं हैं उनके जो परिवार बने हुए है और उनको हम लोग चार खंडों में ती अफ्रीक है इसमें और उसके वाद आता है यूरेसी छंड इसमें मुख्यत्य कौन से भासा परिवार आते हैं युड़ेसिया इन यू उर्यजर इन दोनों को मिला और करके यह इसमें हमेरिक स्थिक्ख उपने इसमें इसमें एक जानिए इसमें इदर आती है इसमें आं इसमें भी आते हैं उसका काकेशियन उसका यूराल अलिटाइक फिर चीनी ड्रबीड आश्ट्रो एस्याटिक जापानी कोरियाई मले पॉलिनेशियन और फिर भारोपिय चुक है जो यूरोसिया वाला खंड है कि इसमें यह बाता परिवार और उसके बाद जो परिशांत्व महासाहर ही खंड बोलता है ईसमें मल और फॉलिनेसियन यह अमरीकी परिवार कुछ लोग इसके अंटर्गत सो भासाओं का परिवार मात है तो इस अमरीका जो खंड यानि नौर्थ और साउथ अमेरिका इसमें यह परिवार आ जाता है और इस परिवार के भासाओं आ जाती है तो यह हम देखा चार जो हैं इसको हम खंड में बाढ़ लेते हैं ताकि हमको को अध्यान करने में और आसानी हो सुभिदा हो नए सोधों के अनुसार अभी विश्व में लगवग 147 चोटे बड़े भासा परिवार हैं तो लगवग 147 चोटे परिवार विश्व में बाजाते हैं इन मैं से 25 भासा परिवारों को प्रमख भासा परिवार के रूख में चिंधिन किया गया है इन 25 भासा परिवारों में 6523 भासायं है लगवग 49-5 परशनट भासा परिवार में रखी नहीं गई है लेकिने जो 25 बहसा परिवार है और इस 25 में से भी जो खास नो दस है तो यह एक थोड़ा सा पाई चार्ट मैंने दिखा है इस पाई चार्ट से आप और थोड़ा समझ में आपको आएगा कि जो डिवाजन है और उसका जो फैलाव है विस्था है भासाओं का वो कैसे है तो सबसे बड़ा यह आप देखने ग्रीन कलर में यह कौन सा है यह इंडो यूरोपे नहीं विश्थो की लगवाग पैंतालिस प्रतिस भासा है इसमें आ जाती है इंडो यूरोपियन में बहुत बड़ा हिस्सा यह ले रहे है उसका सीनो सफने और इसको नाइजर को का एक है यह जो बात कर रहे हैं प्रोस्टैक की सेमेटिक मे बाल वह पीड़े रग में दिखाए होगी पांच परसंट है ठीक है ऊश्ट्रोसी यह वह फिंक अर्वार में है यह पांच परसंट है उसके बाद रावीडियन जो वह सा परिवार है चार प्रतिशत हिस्सा ले रहा है यह हरे रंग में जो हमारे भारत की भासा परिवार है ठीक है और उसके बाद छोटा सा जो इस आश्ट्रो ऐसे टिक का है और उसके बाद आई करके कुछ नहीं यह एक दो डाही परसेंट ऐसे इस से इनको मिले हुए तो आप देखेंगे तो ले बाद का इसकोट्रों पहासा परिवार है। उसके बाद का जो हिससा है वो इन्डो यूपिय देखेंगे लेकिन एक छोटी-चोटी जहलक हम लोग देखेंगे जो प्रमुख भासा परिवार है इनकी हम थोड़ा सा इसको क्लियर करें फिर अगली जो क्लास है उसमें हम लोग जैसे की पूरा इंडो यूरूपियन भासा परिवार पढ़ने के लिए पूरी एक क्लास चाहिए है उसको मंजाबी जर्मन नेपाली इस सारी जो भासाएं हैं यह इसमें आ जाती है और यह बहुत बड़ा भासा परिवार है और बहुत फैला हुआ है इसका विस्तार यहां आप देखेंगे तो भारत से लेकर के यूरोप और उदर अमरीका और अस्ट्रेलिया तक और लातिनी जो क्लासिकल लेंग्वेजेस हैं जो पुरानी भासाएं हैं वो उनका संबन भी इनी इसी भासा परिवार से हैं लेकिन अर्भी एक बिल्कुल विविन्य परिवार से संबन रखती है इस परिवार के प्राचिन भासा हैं बहिर मुखी स्लिष्ट योगात्मक है ठी इसको पहले इंडो इसको आरियन फैमिली भी कहा जाता हूँ लेकिन बात में इसका नाब बदलके इसको इंडो यूरोपेन लेंग्वेज फैमिली कर दिया गया कि अब उसके बाद आगे दो सीनो टिबेटि इसनो टिबेटियन को हम लोग हिंदी में बोलते हैं चीनी चीनी टिबवति भासा परिवार विश्व की जनसंक्राइब सबसे बड़ा भासा परिवार भासा जो सबसे ज़्यादा बोले जाने वाले भासा मंदारिन है यानी ची लहरी एक ही है एक ही सब्द अगर उच्छे या नीचे स्वार में बोला जाए तो सब्दकार्थ बतल जाता है अब यह देखिए इसमें आप जैसे से अलग अलग भासा परिवार की अलग भासाओं को देखेंगे और उनकी आप विसेस्ताओं को जानेंगे क्या हिंदी जानते हैं और तुसरे वासाओं के बारे हम ज्यादा कुछ जानते हैं इंगलिस जानते हैं तो उनकी जो विसेस्ताओं देखेंगे तो हम बड़ा चौक जाएंगे कि देखिए इसमें क्या एक ही सब्द है और अगर इसको ऑपताओं प्राइंगे कि देखिए याल यालिस जानते हैं इसमेहिं क्या झालिस्ताओं का जानते हैं ।ूक जायद़िए कि अनकी जानते हैं ड़को फ्रीका लाइन्प मुझा जोग दो सब्सक्राइब करें तो आपके प्रश्न हो आप चैट बोक्स के माधियम से लिखे जो भी प्रश्ट हो डाउट हो उसे आप लोग साजा करें पूछे कि कोई भी क्लास अभी सक्सेस्पूल होगी जब आप अपने प्रश्न करेंगे अपने बाते कहते लेकिन अगर आपको कि चीज नहीं समझने हैं तो उसे दुवारा पूछिए कोई प्रश्न हो कि संका उसे भी रखिए ताकि चीजे क्लियर होगी और जब चीजे क्लियर होगी तो आप लोगों के यह काम आएगे आप लोगों का साथ लेगे जैसे वर्तमान यह सुनने में या देखने में बहुत सिंपल या इजी लग रहा है उतना इजी है नहीं जब आरिया भासा या भारिया भासा परिवार के संदर्व में पूरा डीपली जब आप पढ़ेंगे तो कॉन्फिजेंट होती है कि जब विश्विटी हम बात करते हैं तो विश्व म मैं देख रहे हैं हिंदी को तो हिंदी के विकार्स के चरण में जब इतनी लंबा समय इतनी लंबी समय अब्दी लगी तो जब आग विश्व भासा परिवार को पढ़तेंगे या पढ़ते हैं समझने की चेष्टा करते हैं तो फोरी बहुत कटना ही आती है इसलिए आप ल लगार रहे तो आप लोग उस अन्रोड लेकि स्क्रीन शेयर करें सक्रीन शेयर करें तो स्क्रीन शेयर करें तो बाधा पहुंचाता है मैं चुकि लेक्टॉप में मुझे दिख जा रहा है लेकिन जैसा आप लोगों को मोबाइल में बहुत लग कनेक्ट होंगे तो साहद उन्हें दिक्कत हो रही है कि यह सब चीजों से ठोड़ा बचे कि यह कोई नया नहीं आपनों क्लास में लगागात यह जादा ओनलाइन क्लास कार रही है सर्ला सुल प्रॉबलम गोग हो रहा है किस प्रकार को प्रभल ? अब जो दो कॉर्स में गया वो कोई चीजे नहीं लिखार नहीं गराफ की चाथ करें वह आपके बुक में नहीं होगी और जो भूक आपके समझाने के लिए तो रहा सा लग से शीज लेकर करका रहे हैं वह रहीं कि आपके वह क्लियर हो जाए किताब में नहीं है अगर मैट की बात करेंगे बायों exchanged अगर उसके बाद मिद्क्कत होगी, तो प्रेजम्टेशन की प्रेजम्टी होती लोगा, जैसे एक में प्रेजम्टेशन की प्रेजम्टेशन रोगे मैं आपसे बेज दूगा, ताकि आप लोगों को समझने में और आशानी हो। और यह ना कि यह की कोई चीज समझ भी आज़ी जो है आपके पाटिक्रम से अगर बाहर होता तो मैं इंटरॉप्ट कर देता सर्बूर्ट लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो जो चीजिया है वह आपके पाटिक्रम में है दो तीन चीज जो ग्राफ है या पाई चार्ट है वह आपके स पूछें साथ साथ जब क्लासेश चलती है अब बहुत ने धन्यवाद लिखा है चीजे समझ में आगे फिर एक ने सुकन्या महानता प्रेजेंट कर रहे हैं स्क्रीन को प्रेजेंट ना करें बार बार में कह रहा हूं जहां सेयर स्क्रीन या स्क्रीन करके कुछी भी कर दि कर दोए उज्क्रीन करोब में कर लिखाशे अचक्छनीरा श्यारे हम को सबस्क्रीन करें को और हकार साय है प्रतेखल दिक्रेट सब्सक्राय मॉछ प्रतीग में मंगजावना जहां से और अना यह होरे में सぁ मुमोर्ट चबी इस भीछ नियों 2 से सबस्क्रार नहीं को थोड़ा से एक विशे खुद भी पढ़ने के लिए रहता है अगर सब चीज इतनी आसानी से समझ में आजा तो दिक्कत क्या होगी हर किसी को हर कुछ समझ लागा महनत ही नहीं करने पड़ेगी अगर आपको सब चीज ऐसे बैखे बठाए समझ में आजाए तो थोड़ा महनत क भासा विग्यानों कि यह मेरा सबसे फेवरेट पर रहा है भारोपिया भाषा परिवार कि आपकी दूसरी तो छोड़े आपकी औरिया कि भासा परिवार में आती है वह पहले आप देखे वह पढ़िए आपको कहें बहाँ जाने की जो तनी है इसी किता आपको पढ़ेंगा आपको पता चल जाएगा आपकर एक पाषी कैसे आपको पता नहीं होगा आप उस भासा को लागातार बोल रहे हैं इसना नहीं इस onion बोरिंग सा सब्जेक नहीं है कि हाड नहीं है जिसमें आपको रटना हो जैसे और अच्छे से समझाएं एक सब्सक्राइब क्या है सर और अच्छे से समझाएं जब तक मैं आपको बहुत हीजिया सिंपल हुए में समझा देता हूं भासा परिवार को आप इस तरह से समझे कि आपका एक परिवार है चोटा से आप जयन फैमिली में रहते हैं हर कोई भासा बोलता है अप लोग अगर ओडिया होंगे तो ओडिया घर में बोलते होंगे लेकिन आप ओडिया बोलने ही कुछ चीज़ें आपको एक दिखने को अफ अची भासा में यही लहाजार यही सुद्धता नहीं रखूंगा थोरा सब परिवतन होगा इसी प्रकार से परिवार उसी को कहते हैं भासाइं बहुत सारी अलग अलग रहती है। परिवार है उसकी जो डाली निकलती हैं सब देखते हैं तो हर डाली से चोटी-चोटी ठेहनिया वगरा निकलती है तो वह अलग-अलग प्रगा कि भास्ता या बोली को जल्म देती है हिंदी के हम बात करते हैं चुकि उडिया के बारे मुझे उतनी जानकारी नहीं है मात्रभाशा भी नहीं है अच्छा सर आ शुक्के हैं जी सा स्वागा ते सर आपका फुना एक बात आप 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 आपकी माइक मियूट है राकेशा है हाँ हाँ थैंक्यू विस्टेग जी मैं चमा चाहता हूं कि थोड़ा सा इसमें अच्छानक से रिश्टार्ट ले लिया है तो ठीक है बापस से हम लोग सुरूब कि तो कि काई तू यह क्रिनंग करते देले को बहासा परिबार रहे हुस्के बारे में आपको बता है और फिर हम लोग बात कर रहे थे चीनी तिबती भासा परिबार के बारे में इसको अंग्रेजी में हम सीनो टिबेटियान लेंग्वेश फैमिली कहते हैं तो यह विश्व में जन संख्या का उनुसार सबसे बड़ी भासा यानि मंदारीन जो भासा इससे संबंदित है और चीन और तिबत में बोले जैने वाली भासा हैं और जो बरमी भासा है यह सब इसके अंतरगत है और इसके विसेशना में आपको यी बता रारा था कि इसमें जो है जो टोन है या उच्छारन जो लहजा है उसमें बड़ा अंतर पड़ता है जैसे है कि सब्दा आखर उच इस राचीन काल में जो हमारी गृंट है पुरान आदी में इसको नाग भासा परिवार वहार कहा गया है और इसे एक अक्शर परिवार भी हम लोग कहते हैं कि is इसलिए इसे एक आक्षरी परिवार भी आ गया है यह भासा है कस्मीर हिमाचल प्रदेश उत्रांचल नेपाल सिच्छिम पस्चिम बंगाल भुटान अड़ाचल प्रदेश आसाम नगालेंड नेगालें मरिपूर टिप्रा और मिजुरावादी राज्य में या इन शेत्रों म बोली जाती है तो जो भारत में भी जो है काफी बड़ी आवादी है जो चीनी तिब्वती बहसा परिवार की बहसाएं बोलती है जैसे पूरा जो नौर्थी इस्ट है और उसके अलाबा इमाचल प्रदेश कस्मीर यह सब जो प्रदेश है इन यहां पे भी इन बहसाओं का प्रयोग किया जाता है अगला जो है वह सामी इसको हम अफरीकी आप परिवार के आफ्रो एसे इंग्लिस में गोलते हैं और स्यमेटिक फैमिली इसकी प्रमुक भासाओं में आरामी असेरी शुमेरी अकादी गनानी यह सब भासा हैं इसमें प्रसिद्ध है और आज की डेट सामी इसकोban गया ईप्रीकी है और फाइप परांट के आधार पर या भोगलिक ज्रिष्टीों के आधार के इसको कूर्मीर सामी और argued पर्फ्री मिछ्यामी में गया और इसमें जो मुक्षि भासाएं हैं वो उसमें इजिप्सियन, बर्बर, कुशिती, शाद, शामी ये सब भासाएं जो है भी इसके अंदरगर आ जाती है तो आज की डेट में हम जो देखें तो उत्तर अफ्रीकी उत्तर अफ्रीका का जो शेत्र है और जो मेडिल इस्ट जिसे मध्यपूर्व कहते हैं जिसमें आपका अरब, पूरा अरब का शेत्र और साथ में उत्तर अफ्रीकी का शेत्र और कुछ इस साथ थोड़ा बहुत धक्षिन ये उरोप का लगता हुआ वहां पे इस भासा का प्रचलन रहा है तो यह भी प्राचिंतम भाशा परिवार रहा है विश्व में और उसके बाद आता है बहसा परिवार जो कि इसकी जो इसके जो फैलाव है वो मून तोर पे भारत में ही है भारत में जो चार भासाएं हैं कौन सी तमीन तेलगू, मलियालम और कंगड़ और यह जो चार प्रमुक भासाएं हैं यह बोली जाती है दक्षण भारत और स्रीलंका तक इसका विस्तार है इसमें 26 प्रमुक भासाएं है और यह भी आद्वी एक बड़ा प्राचिंतम भासा परिवार रहा है धर्विडियन बाशापरिवार जिसमें जो तमील भासा है गो त इसका सबसंपता है और इसका जो भासाइय स्टरक्चिर है सनरचनण लिकाता है और यह दिन जा इसके अन्य नाम है तुरानी, सीडियन, फोनी तातरी, तुर्क, मंगोल, मंचू, आधी भी नाम है इस वासा परिवार के इसका शेतर बहुत विस्तरत है, किन्तु मुक्षितर साइवेरिया, मंचूरिया, मंगोलिया में पहला हुआ, यानि पुर्वी रूस और रस्या और चै इनकी प्रमुख भासा हैं तुर्की, अतातारी, किर्गीज, मंगोली और मंचू, जिन में से सबसे प्रमुख है तुर्की भासा, इसका नाम है यूराल और अल्टाई भासा परिवार और लेकिन ये दोनों जो भासा है, इन में बहुत ज़्यादा फर्क है, बहुत ज़्यादा भिंदता है, इसलिए कुछ विद्वान इने दो पृतक पुल में रखने के प्रक्षमें भी है, इन तो व्याकरणिक साम्में पर निसंदेवे एक ही खुल की भासा है, ठेर भीद्वान मानते हैं कि इसको यूराल भ प्रत्यों का स्वारानुरूपता आधी एक खुल की भासाओं की मुख्य विशिस्ता है, स्वारानुरूपता से विक्रा हिए है कि प्रत्य धातु में लगने पर किंतु साधरानते विशाल आकार आधी सकती की बस्तों के बहुदत सब्द पूलिंग करेंगे, तो आप इसम यह जो कुछ भासा परिवार है यह तो आप लोग के लिए बड़े परिचित से हैं, जैसे हमने इंडो-यूर्पेन कहा तो यह हमारा हिंदी और यह सारी भासा है इसमें आ जाते हैं हिंदी ओडिया बंगला आडी बीसी में अंतरकत हैं, तो यह पिर जो आपने ध्रविडिय है और इस बाद एक और भासा परिवार हैं आश्ट्रिक भासा परिवार अश्ट्रिक भासा परिवार खिए यृठ लेकर के भारत की व्यांत ... कि इसके दो कि इसको बाता गए जिसको ऐस्टरिंग। अस्त्रो सेटिक और यह को में कॉलीनेशन। की सट्रेश हाँ हैं उस्टर यह स्टैश्छ वो यह और पर दुसरा है पोलिया मुणध अबहुत है यह घंटके की आम कर दोड़ी तो आप अगर इसको देखें तो इसका विस्तार है यहां न्यूजिलेंड अस्ट्रेलिया यह इंडोनेशिया मलेशिया इंडोनेशिया मलेशिया से भारत तो जो दो अग्यार जोण में पूस्ट यहां पूरा सको जूम कर दीजिए तो यह देखिए इसके बारे में बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि यह आप देखिए ब्राउन कलर में है इसको कहा गया है और यह मैं आपको इसे कलर दिखा दूँ तो यह क्या है यह जो भाषा है यहां पर भारत में बहुत कम लोग इसको बोलते हैं खासतोर पर को जो का जाता है कि भारत के जो मूल निवासी है यह जो आदिवासी है यह से मुंड़ा कोल संथाल यह सब जो जारखन रूडिशा और इवन आंद्रा आधिप्रदेश में या चातिसगाड मध्यप्रदेश त कि मतलब चातिसगाड उडिशा में कुछ पोल मुंड़ा आड़ी जो आदिवासी है उनके भाषाओं के सब्द जो है अस्ट्रेलिया में बोले जाने वाले आदिवासी के सब्दों से उसमानता आई है तो फिर इन्होंने जब यह रिसर्च किया तो यह पाया कि जो है कि कही तो हमका वोंगे तो यहाँ पे आपका मलेशिया इंडोनेसिया होते हुए यह यह जाने लक्र, यह वमक्र, अंकी यह आगे और चलेंगे तो यह न्यूंजलर्ण है और यही है न्यूंजलर्ण है यहां- यहां टक भी इनकुमी यह घ्निवासी पापो," और हसा हो बी बढ़े दूर तक फैले हुए है भारत में इनकी शंक्ष्या तम है जो आदिवाश्रियां वही बैसिकली इसको बोलते हैं लेकिन इसका बड़ा महथ तो है इसलिए है क्योंकि बहुत प्राचिन भासाएं हैं यह और इवन जो कुछ भासा विग्यानिक हैं वह मानते हैं कि जो इंडो योर्वित भासाएं बाद में आए लेकिन यह जो आगने भासा परिवार था या इसकी भासा है भारत में इससे पहले से जो है तो यह हो गया आपका परिवार चीक है तो आप इसको तो गूगल कीजिए तो आप गूंगल कीजिए तो आप और भी जांकरी इसमें मिलेगी और जो भूलाना तिवारी है उनकी किताब आप पढ़ेंगे भाशा पिज्ञान तो उसको बड़े विस्तार से जो इसमें चर्चा की गई है फ़्यला जो है एक और जो परिवार है नौवा परिवार वो है अमरीकी भासाएं इस परिवार में एजडेक, आधि सेकडो तो इसके अंतरगा परिवार मतलब सो भासा परिवार में कितनी भासा है इसमें आ जाएंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा बहुत नहीं यहां रखी गई है इसको में देख लेते हैं तो यहां आजाएगा है कि अचर पो एक कंद वो है कि यह क्या है यह मूलताओर पे यह में आप देख रहे हैं तो यह नहीं है वह अमरीकी पास है कि यह तो आपका इंगलिस दिखाए और यह जो है भारविपी बास आई से लिए इसको ग्रिन में दिखा है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं पुरा यूरोप और यूरोप एशिया और इंडिया और यह सब तो यहाँ पर दूसरी दूसरी जो कलर में आप जो भासाइट देख रहे हैं यह सब इसमें आ जाती है यह ब्राउन देखिए परपल दख लिजे यह फीला रंग है यह औरेंज है यह सब जो है तो यह लोग कौन थे यह थे तो यहाँ पर भी देखिए ब्राउन डॉर्ट्स हैं जो मिडल अमेरिका है यह उत्तर अमेरिका यह दक्षिन अमेरिका और यह मद्य अमेरिका में आप ये का प्रयोक करते हैं गुल निवास क्वां में जो एकि यह इंब अमरीक करते हैं जा मंट-बोल यह जब यूरूपियन लोग अमरीका पहुंचे उन से पहले इनका निवास यहां पर पर यहां पर यह जो भासाएं हैं इनका आस्तित अभी भी है और इसको हम देख लेते हैं और यहां जो एस्कीमो ऐसे इन बाळाओं को च्छय उकुमर्व हम बाढते हैं आप तो यह थोड़ी सी इस पर हो गया अलगलग परिवार हो गया इस पर थोड़ा इस वो सो कंक्लूड करेंगे इस्कर्स की ओर ले जाएंगे तो यह वरे जो है यह केबल पारिवारिक संबंदों और विश्यस्ताओं को समझने के लिए इस बर्गीकरण में अनेक मतांतर हैं इसलिए कोई निर्नायत्मक्स स्थिति नहीं बताई या सकती परी भासाओं को अदि घिनीदें रहते हैं, कि अलगी भासा परीवार मानते हैं, मतवधों के रहते हुए परीवार की शंकल्पना, विश्यों की भासाओं को समझने के लिए हमारे लिए उपयवी हैं इसमें बहुत सारे इसमें जो बनाया गया है इसमें बहुत सारे मतलेट है और इसमें बहुत सारे कंशेप्स ऐसे हैं जो परिकल्पनाया हो बदलती भी रहती है यह समय लिए कि उदारन के तौर पर अलग अलग रंगों के बहुत सारे बॉल्प डाल दो और उनको मैं को आप इनको थोड़ा समयट करके इसको व्यवस्तित कर दीजिए तो आप क्या करेंगे तो अगर आप थोड़ा सा सबस्क्राइब कर लिए अगर आप देखेंगे तो क् खुड़ा रख डिया है तो आप उनको देखने में कि हाई यह पीले रंग के थने इतने हैं इस साइज के इतने हैं चोपर बॉल में से स्क्वाइर जल एक तो समझने में और उनकी संक्ष्या और उनकी मात्रा आदि को समझने में थोड़ी सी आसानी हो जाती है इसलिए जो जो आगली कर्षाओं में जो है जो भासा परिवार हैं जिन में भारत के जो भारत के बहुत बोले जाने वाले जो भासा परिवार है उनको और खास करके भारोपिय और इंडो ड्रेविडियन और इंजी सब का अधियन अलग अलग अक्षाओं में करेंगे तो मैं अन्रोद करूगा अभिशेख जीसे की अभिशेख को अपने संचालन अपने हाथ में लें और कोई प्रश्ना आठी हो तो पूछे जी सब्सक्रा अधिया जीए बहुत अच्के राक्षान के लिए बहुत सरी चीजे जो उत्की आति में लगातार अलग अलग विच्छे की इंटी साहित में लगातार दो मंधी से अधिस अगरा चल दिया तो एक लंपा सा गैग भी हो गया था तो इसलिए मेरी की बहुत सारी यादेत से गातांuar गде प्रश्चाट अपने लगातार अफ ना रहें, अधिचा में लगातार बने ना रहें, बहुत से चीजे भूल झाता है, इसलिए विए रिकॉल कराने के लिए बहुत सरी चीजे आपो बहुत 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 दनेवासदी ुख मैं प्रश्च्ट अगरा लेता तो इसकी प्रमुत में सिस्ता है कि बार्पीय भार्षा परिवार की इस पे तो अगली क्लास में हमको पूरा मैंने बताया आपको की जो यह है रोपीय भासा परिवार है जो इंडो यूरोपिय लेंग्वेज फैमिली इसके ऊपर पूरे कक्षिया में चर्चा करेंगे विस्तार में इस पर बात करेंगे विश्यस्ता है आपने पूछी है कि अगर हम जो इसको सब्सक्राइब करेंगे जो जैसे हम लोग बात कर रहे थे आरियों की बात कर रहते हैं मैं एक आपको थोड़ा सा प्रटी है मेरे पास मैं देखता हूं अगर है तो मैं आपको दिखा दूँए जो मैं अगली कक्षा में साथ यह करने वाला हूं मैं तोड़ा सा एक सिरंट कर समय लें तो झाला हूं जो मैं इसको फिर अगली बार इस पर यह करता हूं मैं इस प्रेश कर देता हूं साथ भी पीटी मिलने रहा है भी बड़ा रूनने में समय लेगा तो अपने ही गहा था जो जैसे एक उदारन आ रहा हूं गा तो इसको पहले जो महरूपिय बहाजा परिवार भी इसको रखा गया था बाद में इसको बदल के महरूपिय बहाजा परिवार कर आ गया अब आरिये क्या है मनुष्यों का जो सम्हूँ था यह की गए कि जो मध्य एशिया है यानि रसिया का जो बड़ा मैदान है मध्य एशिया का वहां से यह प्रजाती जो है विक्षित हुई और यह यहां से निकल करके दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में यह फैल भी तो वहां से वो इधर एक साखा जो है यूरोप की और निकल गई एक साखा इधर आपका इरान की और चली गई और एक साखा जो है भारत की और ठीक है तीन साखाएं इसकी यह गई और जैसे यह गई तो इन अपने साथ ही अपनी भासाएं और अपनी संस्कृति जो है लेकर के गई और उनसे जो है य और इधर लोग जौ इंडिया में आ आए तो संस्क्रेट लेकर हैं और संस्क्रित से फिर बाद में पाली प्रयाक्रोद अपनु celebratin होते हुए भारत की जो आधुनी का रिवह भासा है माराटी डंगलाओर या अस्मी घसमीरी हिंदी यह सारी भासा वो बड़ा विस्त्रित था बड़ी अलग अलग दिसाओं में ये लोग फैले और एक तरीके से जो है इन्होंने अपना अधिपत्य जो है मनाया और अधिर के से जो दूसरी भाषा है उनको प्रभावित किया इसलिए जो परिवार है इसका विस्तार आप बड़ा जादा बहुत जादा देखते हैं और इसको बोलने वाले लोग भी बहुत जादा है और डायवर्सिटी और वास्तों की ये जो है विसस्ता है इसी के क करेंगे हैं। जिसेग जि बताइए विजेग निदेड़ी घर सबसे विछाल इने घर्णापिवार कंटे हैं जाने अगने सबसे विखाल आपके श्रणा आपके जलिए इस पाणि युरोपीय भासा परिवार कि भार्किया शाखा को तो इतना मुझे समराणा राही कि ये वहती।ə बारतिय साखा कर नाम दिपू हर को ने हुआ हथ सरे भारतीय साखा कर मो değer नाम को जानते पह सकती है। वह हुदे दें Mexican thayasate आगे चल करके बहुत सब्सक्राइएं को आज की वरत आज के तारी फैस्तर ने वह है रहा है। अगर कहीं में गल्भी क्या हो तो उसी सर यह विसाइट ने एक तम सही बता है कि जो आरिये भासा परिवार ना मने बता है जो साखा यहां पर आई वो संस्क्रित लेकर और साथ इनका जितनी आधुनिक आरिये भासा हैं जिसको हम कहते हैं ओडिया बंगला मराथी कुंकरी वि यह परिवार की सदस्य हैं और रिये विकास हुआ है और बात में इनका जो कॉन्टेक्ट में आना जो बोलते हैं तो द्रभीड़वासा के साथ संपर्ख में आए और जो संस्क्रित की सब्दावली हैं कि बहुत सारी द्रभीड़वासा में भी गई हैं कि जैसे तेल्गु भासा है अस्तोर पे बड़ी इसको तेल्गु को भारत की स्कस्तमा दूर्तम भासा इसो कहा जाता है इटलियन ऑफ इंडियन लेंग्विश फैमिली करेगा है तो इसमें तेल्गु ने बहुत सारे संस्कृत के सब्द अपना है अपना है तो ज़्यादा समय नहीं इस पर बात में आगे चर्शा करेंगे तो मूल तो पर यह सारी भासाएं हैं जो आजाती है आगे प्रशन कुर्ड कितने भासा परिवार हैं इसमें आगा बदी मैं भासा परिवार हैं और को कि विश्व में जो भासा हैं वो लगवग आप गूगल करेंगे तो आप पाएंगे पांच-छे अजार से ज्यादा भासा है तो जब मत्वेद की बात आती है तो उसमें कुछ लोग को कहते हैं से कि जो अमरीकी मैंने बाता है अमरीकी जो खंड बताया अमरीकी खंड में कुछ बिद्वान मानते हैं कि इसके अंतर करते सो भासा परिवार कि शंग कर छोड़ दी तो यह लेकिन अगर हम बहारत की भाशाओं की समद्ध विश्येश्ता है क्या है कि यह तो मेरे खल से तो तो इन गंटे का लेक्ट्चर हो जाएगा सारा एक तो भारत की बाथा बहुत जादा है तो 13 डूनेróट है चार करोड़ में हैं करीबन 40 बोलियां होंगे उडिशाव बोली के अपनी विश्यस्ता है अपनी अलग मदूरता है विश्यस्ता हों का तो कोई अंत नहीं है बताने के लिए जैसे आप हल्दर नाथ की कविता सुनते हैं तो आपको बड़ी मदूर लगती है अच्छी लगती है आप उपंद् आम द्यान से निकल गया एक बहुता परिवार की भासा थी मैं अगली क्लास में आपको बताओं घ्रबिट भासा परिवार कहा है उसका लोकेशन कहा है और रख्य है भारत में से वासा निकल करके अब वह भासा कहां जीवी थे आपको जानके आस तरह ये बहुतां पाकिस्त परिवार की बहसा है तो उसके बारे में अगली कर्षा में उसका नाम ले करके और बहुत चीजें बताऊंगा आपको बड़ा इंट्रेस्टिंग लगेगा वबड़ी अजीब सी बहसा है और उसको ब्राहूई ठीक नाम यादा है ब्राहूई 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 एच करके पाकिस्तान की बलोच प्रांत में कहां पहुंची ऐसे पहुंची जब बीच में पूरा उत्तर भारत आया गुजरात आया यहां पर यह ब्राहूई नहीं बोली जाती वहां पहुंची तो इसलिए यह माना गया कि जो हमारी जो सिंद संस्कृती थी ने इंटेस्वेली सिविलाइशन के बारे में जो विवाद है उसमें एक तर्थी यह रखा जाता है कि उनकी भासा आरिया भासा नहीं थी बलकि द्रेविड भासा है थी और यह द्रेविड लोग थे जो लक्षण वारस से जा करके इन्होंने यह सब्वेता सिंदुन अधी के किनारे बसाई थ पर यहां पर बोली जाती है तो ऐसे बहुत सारे अब्सक्राइब बारे में आप जाने के समय ने बताया यह यह सोद और अनुसंदान का विशेश्वेशं इसमें उताराण दिया था पनही का तो पनही जो ए पश्ची मोडिसा में बोलते है चपल के लिए आपको मिलेगे अ जी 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 वो संसार को कितने भासा परिजामें बाटा जैसे उतों सचाइब आपने जी जी आगे बढ़ते हैं सब्सक्राइब बहुत सब्सक्राइब नालों सोच रहा है पर मैं आपको सामने रखता हूं एक बुद्याती लिख रहे हैं आपको गोल्डी गुप्टाज लि जी आप ने लिखा बिना भासा नहीं होती तो आप उससे पूछती कैसे आपने अपना प्रशाब पूछा तभी तो भासा है तभी तो पूछा आप इसारों में पूछ सकते लिए तो यह तो थोड़ा यह है कि मैसेज के दवारा या वार्तालाब कर सकते हैं कि ह Rechtsa देखिएना जब बच्चता पहले बोलते ने मनुश्य उफ्षित यह आता तो जंगलों में रहता हूँ तो यसारों में बास खरता अंगर करता तो देदेडे जो है दिड़े धनियों प्रुक करनाा शीए ठीड़े बोनियों से चलते जो है उसने धनियोई तो सब्द बनाए सब्द से बासा बनी सुरू में तो यह था तो हम लोगों के अंदर संबात देरे-देरे कम हो रहा है तो बाचित कम हो रही है तो बासा की जो हो सकता है कि जैसे जो बोलते हैं कि कि तर्विन की थियुरी दिकी जिस्टीज का प्रयोग नहीं होता है वो तरदेरे खत्म हो जाती तो ऐसा कोई समय ना आ जाए कि बहुत कम हो जाए तो खेर वाज़ा वह तो एक मजाक का विश्व हो गया बट भाशा की आवश्रक्ता हमेशा है और वह बनी रहेगी बिना द्यश्रक्ता है कि पहले को प्रश्ट में सहमति महीं जाता हूं वो लिखते है कि सर आज़ी अब भारत में सीमीट रहेजाए जो देखिये अपने झाव तो आर्ये भास से बाहर बुली कि गयाती और इरिए बाट से बार इंब रिए बोले आतीं बार्फो The एक शाखा परीवार की इन थे क्डारम बुले हां तो येरत मराखी तो भारत के बाहर की चाखा है और इसकी उत्पत्ती कहीं और हुई थी और वहां से भारत में आई और उसका भीटरा तरहा और और उसके बाद इसलिए यह चार जो भासा है मल्यालम तेलगु तमिल और कंणड यह चार और तुडू भासा तुडू भी एक भासा है करनाटक में पाच भासा है बैसिकली इसके अंतर पर आती हो और भी बोलियां है आती है और अब देखें तो जैसे उसका सिरलंका में तमिल स्रिलीज है और ऑर सिल्लंका में तमिल है और सिल इसमेलीज है जो सिल्लीज भासा है वह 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 बहार घंट और यह जो तमिल नाडु के लोग है तन तो लोग अपने साथ बी ये तमिल भासा ले करके गए तो इस प्रकार से आप इसको समझे आपसे ही संबंद सवांका रखता है या उसके अपने स्वतन की भासा परिवार की भासा है बोली लिपी उसकी देवनागरी है कि मराठी से बहुत ज्यादा समानता रखती है मराठी और कुंपनी लगबाग आप भाई-बेहन कह सकते हैं इसे बंगला उडिया का संबंद जोड़ते हैं हम लोग तो वैसकी है लेकिन थोड़ी से अंतर है बोलने में अलग होता है मराठी सब्सक्राइब करें ना करें वह अलग चीज है तो हम लोग क्या रहा एक विज्ञानिक पढ़ाई है यह लिंग्विष्टिक का यह जो शेटर है ना इसमें हमें लोग यह पढ़ रहें कि तुल्ला का विशा नहीं है यह संबंद है अंतर संबंद जो है उ है तो उसको हम स्तापिद कर रहे हैं तो उसका में अगर हम देखे तो जो इंडो-european family है उसकी भासाए है इसमें हिंदी है पंजाबी है और इवन जो ग्रीक है लेटिन है फ्रेंच जर्मन है इंग्लिस है कि सारी जो है एक ही परिवार से बिलॉंग करती है तो उसमें जो है वो लोग संबंद संबंद जोड़ना नहीं जोड़ना हो अला कुश है बाकि संबंद इसमें है और वो तो इसमें तुलना करना नहीं करना वह विशह नहीं है बलकि यह अंतर संबन का विशह और वह स्थापित है वह सब्दों का संब्दों और कोई प्रश्ना है अभुश्य का तो अगर आपकी अत्म आनियुक्ति है तरा किसिद्ट वह संब्सापल के लेएंगि अधर एक मिनट देच्ट्य वर्ट अब में इंक प्रश्ना खेल्गों का उत्तर देदूँ में है और दुनिया में तो तो बोले जाने वाले लोग कितने लोग उस भासा को बोलते हैं उसकी दृष्टी से आज की तारीख में दुनिया में सबसे ज़्याद बोले जाने वाले नंबर दो में जो तुद्धिश बंद कर लिए जो नंबर टू पर सपैनिस भासा को और नंबर तीन पर इंग्लिस को और नंबर चार या पांच पर हिंदी वासा को रखा जाता है बोलने वाले इसकी संचेगा दा कि लेकिन हिंडी को लेके थोड़ा सा कंफ्यूजन इसलिए रहता है कि उर् यहारी हुए है तो हमारे बिद्वान करते हुए तो यह जो है प्रत्र अपर ऊस्टेशन करते हुए है उन्होंने ये प्रूफ किया था कि हिंदी भासा विश्व में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली है एवन जो नम्बर है ओको मंदारी निया चैनी से भी जानी अगर आगर हम उसको भी छोड़ दें आज हम कह सकते हैं कि बोले जाने वाली भाषा कि संख्या के आधार पे विश्व में तीसरय है चोथन नंबर की बासाétat हिं हिंदी कि इस उसका स्थान sind eh सिर्फ बोल जाने वाले ले नंबर के आधार पर हम भासा की सकती है उसकी बोले जाने वाले सस्किश कjours माटि शभी उनकी बोले जाने वाले संख्या पहुत कम है लेकिन लेकिन भी उनका आदिपत्य बहुत जादा बहुत्यक्त सब्सक्राइब कर देखें तो उतनी विक्सित नहीं हो पाईए अब देरे देरे जो है हम लोग उसका मुहत्तो समझ रहे हैं और उसको एक अंतराष्ट्री पडल पर जो है स्तापित करने का प्रेहास और यह विश्व में भाजा में हिंदी का स्थान या सित पाणिगराई और पूजा यादर द अल्मोस्ट एक बजने वाले तो इसको बहुत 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 दनेवाद बहुत आभार के अपना हमें तो इसी तरह से पुना एक बार हम लोग वाकर से पुना एक आगामिस अफ्ता में जुड़ेंगे और अच्छे अनुरोद रहेगा शिलाफ एक अपना स्थाना हमें भी रखें हमारे लिए तो आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद तो यह बहुत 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 दनेवाद आपको आपके बिना कश्छा फूल भी रखेंगे और अपना समय देने के लिए और अपस्ति नहीं चीजिए आपने आपको सीखने करें मिली होगी और अगले कश्या में फिर चुड़ेंगे और फिर कोई नए विसाइट उपर संबंदित है और परिवारों से संबंदित है उस प्लेक्ट के हम लोग पर चुड़ेंगे और फिर चैट्शा को आगे बढ़ाएंगे जी से बहुत बहुत धनिवासर अपना समय देने के लिए काइम देने के लिए कश्या को मैं समाप तरूं से पहले एक बो बाते मैं आप किम्होंने एक बिए देख लूग तो अब हुट है और तो चैट्शा कर रहा है तो किम्होंने एक बुए प्रश्या आए थे तो मैं थोड़ा से अगर आप लोग में धारिकल समय हो तो मैं उसके थोड़ा सा अलका पूल कर चैचा कर दूर जितना भी मैं जानता हूं जैसे जब मैं चेचा कर रहा था उस समय किम्भू ने एक सरला जी ने प्रश्ण लिखा था एक सेटेंड में थोरा नीचे करूँ हाँ सरला जी यहां पर है यह नहीं है मुझे नहीं ध्यान में आ रहा है एक सेटेंड में देख लो परिवार के संदर में उन्हें समझने में हल्की फुल्की दिक्कत आ रही थी तो अगर आप लोग चाहें तो मैं वूस पे अपनी बात रखना चाहूंगा जो सरला जी ने छोड़ा तो उनके प्रश्ट फिर से कहीं चेलेगी एक से करने थोड़ा आगे बढ़के देखो हां वरगी करन चीक से नहीं समझ में आ रहा भासा परिवार क्या है और अच्छी से समझाईए तो भासा परिवार को अगर आप लोग जो भी समझ चुके होग जिनका जन्म किसी एक मूल भासा है मतलब एक मूल भासा है उससे बहुत सरी भासा ही निकलती है उससे आगे चलके बहुत सरी बोलिया बनती है इसे हम साधारन सब्द में जो एक ही मूल भासा से जन्म लेने के कारण इनमें करी समानताय रहती है तो वह एक ही भासा परिवार का तहलाती है जिससे बहुत सारी भासा हैं परिवार है जैसे भारत, यूरोपिया जिसे हम भारोपिया कहते हैं यसर ने भी समझाया आप जिञे हैं जिए मुख्य रूप से यह भी हारी पूर्मी हिंदी और यह भासाों का संमू है जिसके अंतरगत बहुत सारी भासाइं आती हैं जैसे हम बात करें तो आंगी का बजी का भुजपूरी मधी मैथली यह एक तरह कि उनके अंतरगत बोले जानी मुली बहुत सारी बोलिया है जो उसके अंदर निकल जीए लेकि जब परिवार की बात करते हैं तो विहारी जो है पुर्वी हिंदी, पुर्वी हिंदिक अंतरगत, चो बहुत सारी भोल्य भाशा net सकते हैं, उसके अंतरगरत थांगी आ वदक्वत्ची का भोश्कृती आप कह रहे हैं कि भार्ट भासा के संदर्ब में जो आरे ड्रावीड का द्वंद चलता है उस द्वंद के समानता में किस तरप लाने के लिए क्या विचार रखेंगे द्वंद आपकी और मेरे पक्षण से कभी नहीं चलता है यह जो द्वंद चलता है यह हमेशा राजनीति के पक्षण से चलता है और इससे समानता के रूप में लाने का सिर्फ पसिफ एक ही अगर बतो हूं सॉल्यूशन है एक ही उपाय है कि आप उनकी भासाओं को इज़ते उनकी भासाओं को पढ़े उनकी भासाओं को सीखे तभी वह सामने वाला आपकी भासाओं करेगा आपकी भासा की प्रति समर्पनर दिकाएगा क्योंकि हाथriverिया एक सवाल नहीं होती है पर यह वो जब हुंद हर कुछ है कारे यह कर सकते हैं बहुत साथ द्यतिएए तो शी पन्यास को पढ़ते हुए चेमिन और संस्कार के में बात करूँ जो मल्यालम और तेलगू में लिखी हुई उपन्यास है जो पन्यास को पढ़ते हैं को कहते हैं पढ़ने के लिए वही चीज है कि यह जो द्वन्द चलता है यह राजनिती के छेत्रों में कुछ कुछ यानि फूच और कुछ लोगों की जो अपने स्वाघ की पूर्ती के लिए द्वन्द चलाया जा रहा है और उसमें जो मुर्क लोग होते हैं उसमें पढ़को और बहाते हैं यह आपकी अर हमारी नहीं सिफ्षित लोगों कि हम साहितश से जड़एं लोगों का करता भी ह कि मुझ भासा को पढ़े उस भासा को समझे समझने की कोशिज कर उस भासा की इजद करें उस द्वांद को समानता के सब्सक्राइब लाने का एक्रमात रुपा यह इए तो इसी के साथ वारतो कोई प्रश्ण नहीं है और अप लोगों का धन्यवाद की आप लोगों ने समय द इस बारे में बाते भी हुई तो मुझे समझने आया कि मैं क्या बोलूं तो मुझे बस ये पूछना था सर की हमारी जो हिंदी भासा है वो अंतिरास्टे भासा है की नहीं है कि कुछ लोग बोलते हैं नहीं है अभी भी कुछ लोग बोलते हैं देखिए सबकी अपनी मानेता ना जिसकी जैसी एक बहुत पुराना शेर है किसी का कि अच्छे ने अच्छा देखा बुरे ने बुरा देखा जिसकी जैसे सोच कि उसने वैसा देखा तो यह चीज अलग है देखनी चाहिए नहीं देखने चाहिए मैं तो मालता हूं इंटरनेशनल भासा के प्लॉर पर हिंडी है इस वजह से है कि भारत दुन्या का अभी सबसे वरा भाजार है आप अगर देखिए तो साहिप कि हिंदी सबसे पहले खला की भासा थी खला की छेत्र में उप्योग होता था आज वो कॉमर्स की भासा हो गया जान इंग्लीस में डालता है कभी नहीं डालता है जितनी बड़ी से बड़ी आप फोर्मिलर कंपनी ओर्डी मर्सीडी सबसे है वो भी हिंदी का ही साहता लेती है तो जब आप मेरे देश में आते हैं अपने वैपार बहाने कि आपको मेरी भासा की जूरत पर है यानि कि मेरी भा मेरी नजर में Hindi है, international भासा है, भागी, जिसको जो सोचना है, मेरी मेरी भासा है, तो है, بہت भ्रहत है, बहुत सब्य है, international भासा मैं मानता हूँ. ये लिख्षित नहीं है मतलब कि उंधराष्टी भासा है कि नहीं है कि इसकी बहत्स हमेंुसा होते रहती है अंगरे जी कहीं प्र मुझे दिखा दिए कहीं लिख्षित हो बहुत लिखत लिंगे मैं लिख देता हूं कि हिंदी अंतराष्टिय भासा है तो ऐसा कुछ नियों लोगों की लोग को बहुत सरी लोग जाली रहते हैं कि प्रेंचन की स्काइट को पढ़ते हैं एक समान लगता है तो कहने को तो लोगों का एक सोच है वो अपनी विचार रखेंगे अपनी शोच र है इस वजह से कि बाजार को हिंदी की जुरत पड़ेगी है और कहलाएगी यह सर थैंक यू सर थैंक यू धन्यवाद प्रिया विध्यात्यों समय भी अधिप हो रहा है तो मैं आपका जादा समय नहीं लेता हूँ आप लोगों कोई कच्छा यहीं समात होती है आप लोग चाहे अपने अपने अर्ण से कॉल को काड़ सकते हैं बहुत-बहुत धन्यवाल आप लोगों का चुट्टी के दिन समय करी करें वाधर पेता हों जोरॉंड में फुरा यहीं समय व्याहीं करें जार्ण giorno पर urgण पर लोगों कारणन वह में तो वही क्लास आपके ल क्रेज़ है और पकिधी करिया उन्सनौध एक लाटूम। बहुत कुछ सिखीने को भी लेगा, आपनों को आनन्द आज वसुचा को, वकल सारेश्मीन बजए एक रक्षा में जुड़ें वाफिस से, आपनों इसके साथ बहुत-बहुत धनेवाद, बहुत-बहुत आवहाथ, इस महामारी के दौर में अपने घार में रहें, अपना ध् जान रहे, स्वस्त रहें, स्वस्त रहें, बहुत-बहुत धनेवाद, बहुत-बहुत आवाद, और आज के छुट्पी को दिन को एंज़ा करें. Amit, sir, नो रेकोर्डिंट अपन परूची साथ, थेंक्यू, sir. Okay, sir. Welcome.